हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। यह फल खाते ही शरीर बन जाता है फुर्तीला, लड़के ज़रूर देखें। कौन सा है वो फल, आइए जानते हैं। दोस्तों, वैसे तो कोई सा भी फल हो उसका सेवन करने से स्वास्थ्य को फ़ायदा ही मिलता है, यह आप अच्छी तरह से जानते होंगे। फलों में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो शरीर के लिए ज़रूरी होते हैं। जब हम बीमार होते हैं तो बहुत से डॉक्टर फलों का सेवन करने की सलाह देते हैं, क्योंकि यह न सिर्फ शरीर को स्वस्थ बनाता है बल्कि अनेक बीमारियों से भी बचाता है। साथ ही कई ऐसे फल हैं जो हमारे शरीर को तुरंत ऊर्जा देते हैं। तो ऐसे में आज हम आपको एक ऐसे ही फल के बारे में बताने जा रहे हैं जो दुनिया का सबसे ताकतवर फल माना जाता है। इस फल को खाते ही शरीर में ऊर्जा आ जाती है। इसके बारे में जाने इससे पहले मेरी आपसे छोटी सी विनती है कि आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करके घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। जी हाँ, जिस फल के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका नाम है कीवी। कीवी फल का सेवन हमारे शरीर को तुरंत ऊर्जा देता है। कीवी फल में फाइबर की पर्याप्त मात्रा होती है जो पेट से संबंधित सभी प्रकार की बीमारियों से छुटकारा दिलाता है। कीवी फल का सेवन करने से पाचन तंत्र, गैस, अपच और एसिडिटी जैसे अनेक समस्याओं से छुटकारा मिल जाता है। प्रतिदिन कीवी फल का सेवन करने से तनाव की समस्या से छुटकारा मिलता है। इससे शरीर तनाव मुक्त रहता है, जिससे नींद भी अच्छी आती है। इस फल का सुबह शाम सेवन करने से नींद की बीमारी दूर हो जाती है, जिससे आपको कई बीमारियों से बचने में मदद मिलती है। कीवी में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होने की वजह से हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को यह मजबूत करता है, जिससे हमारा शरीर अनेक प्रकार की बीमारियों से बचा रहता है। कीवी फल ताकतवर फलों में से एक है, क्योंकि इसमें पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। कीवी में विटामिन सी की अच्छी मात्रा होती है, जिससे शरीर का स्टेमिना बढ़ता है, मर्दाना ताकत बढ़ती है, साथ ही तनाव कम होता है, जिससे शारीरिक संबंध बनाने की समस्या नहीं होती है। इसीलिए लड़कों को इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करके घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें।